Rohtak में परिवार के चार लोगों की मौत का मामला सामने आया है। सलारा मोहल्ला में व्यक्ति ने पहले अपनी पत्नी और छह साल की दिव्यांग बेटी की गला दबाकर हत्या कर दी। इसके बाद अपने दो साल के बेटे को लेकर इस्माइला गांव स्थित रेलवे ट्रैक पर पहुंचा और ट्रेन के आगे कूदकर सुसाइड कर लिया। मृतक संदीप गुरुग्राम में प्राइवेट जॉब करता था। बताया गया है कि पिछले कई दिनों से संदीप के घर में घरेलू कलह चल रही थी, जिसके चलते वह मानसिक रूप से परेशान था। घटना की सूचना पाकर पुलिस के अधिकारी मौके पर पहुंचे हैं। वहीं उन्होंने चारों मृतकों के शवों को कब्जे में ले लिया है। एफएसएल टीम को भी मौके पर बुलाया है। घटनास्थल से साक्ष्य जुटाए जा रहे हैं। एक साथ चार लोगों की मौत की खबर के बाद क्षेत्र में मातम पसर गया। घटनास्थल पर लोगों की भीड़ जमा हो गई। सूचना के बाद पुलिस ने मौके पर पहुंचकर शव कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजकर आगामी कार्रवाई शुरू कर दी। हालांकि जांच के बाद ही यह स्पष्ट हो पाएगा कि आखिर ऐसा कदम क्यों उठाया गया और इसके पीछे के क्या कारण है।